चलिए, आज तक हमने uttarakhand राज्य के नदी तंत्रों के अंतर्गत uttarakhand की सारी बड़ी नदियों के तंत्रों को देख लिया है। अब हम देखेंगे कुछ छोटी नदियों का तंत्र, उनकी सहायक नदियों को। ज़्यादातर नदियाँ जो मध्य हिमालय से निकलती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला नदी तंत्र है पश्चिमी रामगंगा नदी का तंत्र, जो चमोली और पौड़ी में बहती है और गंगा की एक सहायक नदी है। तो देखते हैं पश्चिमी रामगंगा को, जो निकलती है दूधातोली श्रेणी से और चमोली, अल्मोड़ा और पौड़ी होते हुए निकल जाती है राज्य से बाहर। तो देखते हैं सबसे पहले इसकी सहायक नदियों को, जो है गगास, बिनो, जो निकलती है दूधातोली श्रेणी से ही, तीसरी है बिरमा। तो बिरमा, गगास और बिनो ये सहायक नदियां हैं किसकी? पश्चिमी रामगंगा की। और पश्चिमी रामगंगा की कुल लंबाई है 155 किलोमीटर। तो यहाँ पर कंफ्यूजन कंफ्यूजन इसी में सहायक नदियों में होता है कि बिरमा, गगास और बिनो किसकी सहायक नदियाँ हैं, तो यह है पश्चिमी रामगंगा की। अब देखिए दूसरी नदी है कोसी, जो निकलती है धारा पानी धार कौसानी से, कौसानी बागेश्वर के आसपास से निकलती है ये नदी, कोसी नदी। तो देखिए कोसी का, कोसी की जो सहायक नदियाँ हैं वो हैं देवगाड़, मिलोनगाड़, मिनोलगाड़ और सुमाली घाट। तो और ये सुल्तानपुर के पास राज्य से बाहर निकल जाती है यूएस नगर में। जो कोसी की सहायक नदियाँ हैं वो याद रखने की, याद रखने के लिए महत्वपूर्ण है, वो है देवगाड़, मिनोलगाड़ और सुमाली घाट। देखिए कुछ फैक्ट है कोसी के बारे में यहाँ पे। कोसी का प्राचीन नाम कौशिला है, कोसी को हम कौशिला नाम से भी जानते हैं। कोसी की कुल लंबाई है एक सौ अड़सठ किलोमीटर। कुमाऊं में कोसी की घाटी को धान का कटोरा भी कहते हैं, धान का कटोरा भी कहते हैं। तो कोसी की जो सहायक नदियां हैं और रामगंगा की जो सहायक नदियां हैं उनके बीच बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। रामगंगा की हैं गगास, बिनो और बिरमा, जबकि कोसी की है देवगाड़, मिलोनगाड़ और सुमाली घाट। ठीक है, अगला देखते हैं कुछ कुमाऊं कुछ नदियों को जो बहती हैं यूएस नगर में। तो गर्म पानी नैनीताल से निकलने वाली नदी दाबका, जो नैनीताल में बहती है और बाजपुर के समीप uttarakhand से बाहर निकल जाती है। तो कई बार क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है कि कौन सी नदी किस स्थान से राज्य से बाहर जाती है, तो बाजपुर से बाजपुर के समीप से निकलती है दाबका, जबकि नैनीताल से निकलने वाली दूसरी नदी बाकरा, जो यूएस नगर में बहती है और खानपुर से बाहर निकल जाती है। और तीसरी जो नदी है वो है महत्वपूर्ण गोला। गोला देखिए पहाड़ पानी नैनीताल से ये निकलती है, जबकि इसकी सहायक नदियाँ हैं कराली, बालिया जो नैनीताल जिले से निकलती है बालिया नदी, और कालसा। जो ये तीन नदियाँ हैं ये किच्छा के समीप गोला गोला इन तीन नदियों का पानी लेकर किच्छा के समीप राज्य से बाहर निकल जाती है। इन्हें भी याद रखने की ज़रूरत है। अगला प्रश्न है <clears throat> एक नदी है, अगला है देओवा, देओहा नदी इसका नाम है। ये नदी नैनीताल में एक जगह से दो धाराओं में बढ़ जाती है। इसकी एक धारा देवा नाम से बहती है, जबकि दूसरी नंदौर नाम से बहती है और इस पर एक डैम भी है यूएस नगर में और ये भी यूएस नगर के पास राज्य से बाहर निकल जाती है। तो खासकर जो ये तीन नदियाँ हैं, दाबका जो बाजपुर से बाहर निकलती है, बाकरा जो खानपुर से बाहर निकलती है और गोला जो किच्छा के पास से बाहर निकलती है। तो यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। अगले कुछ, अगला कुछ फैक्ट देखते हैं इसके बारे में, जो है गौला का प्राचीन नाम है गार्गी और महाभद्रा, जबकि गौला नदी की कुल लंबाई है 102 किलोमीटर। तो ये थी कुछ छोटी नदियाँ जहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। तो ये हमारा नदी तंत्र आज समाप्त हुआ। अब हम देखेंगे अगले पार्ट में नदी तंत्र के, नदियों के तट पर बसे हुए शहर।